studyiq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप सबको याद होगा पिछले साल जब रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ उसका एक बेनिफिट भारत को मिला और वो बेनिफिट था क्रूड ऑयल के टर्म में। हम सबको याद होगा कि क्रूड ऑयल का प्राइस उस समय बहुत तेजी से ऊपर जा रहा था, लगभग 120 डॉलर पर बैरल के ऊपर चला गया था। लेकिन कहीं ना कहीं रशिया को मजबूरन भारी डिस्काउंट देना पड़ा था अपने क्रूड ऑयल के ऊपर और वो फायदा भारत ले रहा था। तो वो जो क्रूड ऑयल पर डिस्काउंट है दोस्तों, आपको याद होगा कि कई लोगों ने बोला कि 30 डॉलर का डिस्काउंट मिल रहा है। देखिए ऑफिशियल कुछ भी नहीं है, 30 डॉलर का डिस्काउंट मिल रहा है और इसकी वजह से भारत ने बड़ी मात्रा में ऑयल मंगाना स्टार्ट कर दिया। लेकिन क्या आपको पता है कि अभी प्रेजेंट में अगर आप देखोगे ये जो डिस्काउंट है वो ऑलमोस्ट जीरो होता जा रहा है। या आप देख सकते हैं discount on Russian crude oil to India plunge to four dollar. सोच के देखिए, जो डिस्काउंट हमें पहले 25 डॉलर 30 डॉलर हुआ करता था, आज वो 4 डॉलर पर आ गया है। तो इसका कारण क्या है? यहां पर डिलीवरी चार्जेस को लेकर काफी विवाद हो रहा है कि क्या रशिया भारत के ऊपर ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लगा रहे हैं। वो सारी चीजें मैं आपसे डिस्कस करूंगा, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की preparation कर रहे हैं, आज से ही हमारा नया 3 बैच स्टार्ट हुआ है। अगर आप लोग प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच लेना चाहते हैं, प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी करना चाहते हैं, तो ये बैचेस दोस्तों आज से ही स्टार्ट हुए हैं और twelfth of July last date है, परसों लास्ट डेट है इसके अंदर एडमिशन लेने का। तो जल्दी से हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में ही कह रहा था कि रशिया यूक्रेन का वॉर जो स्टार्ट हुआ उसकी वजह से भारत को जो क्रूड ऑयल है काफी सस्ते में मिल रहा था। और कई लोग भारत में यह भी सवाल पूछ रहे थे कि जब रशिया से हमें इतना सस्ता ऑयल आ रहा है तो आखिरकार भारत में इतना महंगा क्यों मिल रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली मैंने एक आर्टिकल भी पढ़ा था और उसके अंदर बताया जा रहा था कि कैसे जो हमारी ऑयल कंपनीज हैं भारत के अंदर, जो बीपीसीएल हो गई, इंडियन ऑयल हो गई, रिलायंस हो गई, उनको काफी बड़ा फायदा हो रहा है इसकी वजह से, क्योंकि अब उनको हर एक लीटर के ऊपर 9 से 10 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है जो पहले नहीं हुआ करता था। तो ये सब भी आपको देखने को मिलेगा और भारत में ऑयल के प्राइसेस कम नहीं हुए हैं। खैर, यहां पर प्रॉब्लम क्या है रशिया के साथ? देखो, प्रॉब्लम यह आ रहा है कि रशिया जो हमें ट्रांसपोर्टेशन में चार्जेस लगाता है, मतलब कि रशिया से जो ऑयल भारत की तरफ आता है उसका जो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज है वो कहीं ना कहीं रशिया ज्यादा लगा रहा है। ये आप देख सकते हो, बताया ये जा रहा है कि रशिया हमें लगभग 11 डॉलर से लेकर 19 डॉलर पर बैरल के बीच में चार्जेस लगा रहा है। ऑल्दो रशिया अभी हमें जो क्रूड ऑयल है वो 60 डॉलर के नीचे नीचे दे रहा है। मतलब ऑयल तो सस्ता दे देता है, लेकिन सिर्फ ऑयल सस्ता देने से नहीं होगा ना, वहां से जो ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है उसका जो चार्जेस है वो आखिरकार अगर रशिया ज्यादा लगाएगा तो हमें डिस्काउंट का तो कोई ऐसा फायदा नहीं हुआ। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि ये जो 11 से 19 डॉलर मैंने आपको बताया है ये ऑलमोस्ट डबल है। मतलब कि रशिया से जो ऑयल भारत में आता है या तो वो ब्लैक सी से आता है, ये जो ब्लैक सी आप यहां पर देख पा रहे हो, या फिर बाल्टिक सी, आपको पता होगा ये वाला बाल्टिक सी हो गया, तो ब्लैक सी से या फिर बाल्टिक सी से भारत के अंदर ऑयल आता है रशिया से, ठीक है। तो उसके ऊपर जो 11 से 19 डॉलर चार्ज कर रहा है रशिया, ये कहीं ना कहीं डबल है नॉर्मल रेट से। अब कितना डबल बताया ये जा रहा है कि अगर हम ऑलमोस्ट इक्वल डिस्टेंस देखें, मतलब कि अगर आप यूं समझिए जैसे नेदरलैंड हो गया, यहां पर रॉटरडैम है, ठीक है, वहां से लेकर पर्शियन गल्फ हो गया, उसका जो डिस्टेंस है और जो रशिया से जो हमें ऑयल आता है वो ऑलमोस्ट सेम है, उसका डिस्टेंस अगर हम देखें तो यहां पर जो चार्जेस लगाए जाते हैं पर्शियन गल्फ से लेकर रॉटरडैम के बीच में, तो उसके मुकाबले ये डबल आपको ऑलमोस्ट देखने को मिलेगा। मतलब अगर वहां पर 6 डॉलर के आसपास लगाया जाता है तो ये हमें लगभग 11-12 डॉलर के आसपास लगाया जा रहा है पर बैरल के हिसाब से। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं 2022 में ये आप देख सकते हो जो मैं आपको कह रहा था कि रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट होने की वजह से क्या हुआ था कि जो यूरोपियन बायर्स हो गए और, और, और एशिया के अंदर आप जापान देखिए तो बहुत सारे देशों ने यहाँ पर सैंक्शंस लगा दिया था, वो रशिया से ऑयल नहीं खरीद रहे थे और वो ऑयल नहीं खरीदने की वजह से रशिया जो अपना उरल ऑयल है, उरल आ, आपको पता ही होगा, उरल जो माउंटेन है वहां से जो आता है, तो वहां से जो ऑयल है बेसिकली वो सस्ते दाम पर रशिया दे, जो है अलग अलग देशों को देना चाहता था और इसमें भारत को लगभग 30 डॉलर पर बैरल के आसपास का फायदा हो रहा था। मतलब कि उस समय अगर मान लो 120 डॉलर पर बैरल था ऑयल जो है Russian crude oil, Brent oil, और वो उसके मुकाबले अगर हम देखें रशिया हमें लगभग 90 डॉलर में प्रोवाइड कर रहा था, तो ऑलमोस्ट 30 डॉलर का फायदा हो रहा था। लेकिन आज वो फायदा कितने पर आ चुका है, ऑलमोस्ट 4 डॉलर के आसपास आ चुका है, ठीक है। अगर हम बात करें कि चाइना क्या कर रहा है, तो देखो भारत ने अभी जस्ट दो महीने पहले ही चाइना को ओवरटेक किया है। यहां पर स्टार्टिंग में यह दिख रहा था कि चाइना सबसे ज्यादा ऑयल चाइना खरीद रहा है रशिया का, लेकिन यहां पर क्या हुआ है कि चाइना के अंदर जो डिमांड है वो थोड़ी सी कम हो गई है, जिसकी वजह से चाइना रशिया से उतना ऑयल नहीं खरीद पा रहा। और इसके मुकाबले अगर हम भारत की बात करें तो भारत का टोटल अगर हम देखें जो परचेज होता था ऑयल का, वो सिर्फ पहले 2% हुआ करता था रशियन ऑयल, लेकिन आज के डेट में आप सोच के देखिए ऑलमोस्ट आधा 44% जो हमारा डिमांड है उसका 44% ऑयल हम रशिया से अकेले मंगाते हैं। और वहीं अगर हम चाइना में देखें तो वहां पर बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, वहां पर जैसे इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ व्हीकल हो रहा है, डिमांड प्रॉब्लम है, उनकी इकोनॉमी उतनी अच्छी नहीं है, तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि चाइना के अंदर डिमांड कम हुआ है, जिसकी वजह से वो ऑयल नहीं मंगा रहे हैं, लेकिन भारत बड़ी मात्रा में रशिया से ऑयल मंगा रहा है। अब क्वेश्चन यहां पर आपके मन में आएगा कि अगर भारत इतनी ज्यादा ऑयल मंगा रहा है रशिया से तो भारत को इसका फायदा क्यों नहीं हो रहा? क्या भारत फेल हो गया है अच्छा डिस्काउंट लेने में? क्योंकि अगर हम रशिया से ऑयल मंगा रहे हैं तो हमें उसका कुछ फायदा होना चाहिए, राइट? अदरवाइज वो तो हम फिर जो पास वाले देश हैं, जो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं, वहीं से हम अगर हम मंगा लिया करेंगे, ऐसे देखा जाए तो। एक्चुअली क्या है ना, यहां पर एक प्रॉब्लम बताई जा रही है। प्रॉब्लम क्या है, यहां पर जो गवर्नमेंट कंट्रोल एंटिटीज है ना भारत के अंदर, जैसे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गया, बीपीसीएल हो गया, मैंगलोर रिफाइनरी हो गया, इसके अलावा कई सारे जो प्राइवेट रिफाइनर्स हैं जैसे रिलायंस हो गया, नायरा एनर्जी हो गया, ये सब क्या किए हैं, ये लोग एक साथ मिलकर नेगोशिएशंस नहीं कर रहे हैं। एक्सपर्ट्स के द्वारा, सोर्सेज के द्वारा यही बताया जा रहा है कि वो जो भी डील कर रहे हैं रशिया के साथ वो सेपरेटली कर रहे हैं। यहां पर आप देख सकते हो भारत की जो स्टेट कंट्रोल यूनिट्स है, ये जो बीपीसीएल, इंडियन ऑयल जो मैंने आपको बताया, ये लगभग 60% ऑयल लेती हैं। मतलब भारत में जो भी ऑयल रशिया से आता है उसका 60% ऑयल अकेले ये स्टेट कंट्रोल यूनिट्स लेती हैं, ठीक है। और क्या हुआ है, क्योंकि चाइना में डिमांड कम हो रहा है, यूरोप खरीद नहीं रहा है रशिया से, तो सबसे बड़ा बायर रशियन ऑयल का भारत ही है। तो यहां पर यही बोला जा रहा है एक्सपर्ट्स और सोर्सेज के द्वारा कि अगर भारत, भारत की जो रिफाइनरीज हैं, जो, जो ऑयल कंपनीज हैं, अगर वो रशिया से नेगोशिएट करती एक साथ मिलकर, तो मे भी हो सकता है कि यहां पर उनको अच्छा डिस्काउंट मिल जाता, लेकिन अभी ऐसा नहीं हो पा रहा। अब ये प्रॉब्लम क्या है, क्यों है, वो तो सरकार को देखना चाहिए। यहां पर जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ये इकलौती ऐसी कंपनी है भारत में जिन्होंने एक टर्म फिक्स किया हुआ है रशिया के साथ, एक डील फिक्स की हुई है कि हम इतना क्वांटिटी आपसे इतने रेगुलर बेसिस पर खरीदते रहेंगे। लेकिन बाकी के जो रिफाइनर्स हैं भारत में वो टेंडर बेसिस पर खरीदते हैं। टेंडर बेसिस पे खरीदने से क्या होता है, जैसे कि मान लो, अ, यहां पर कोई, अ, पर्टिकुलर ऑयल, ऑयल की बोली लगी, या फिर आप कह लो कि रशिया उसको बेचना चाहता है, तो वहां पर उसको सबसे महंगे दाम में कौन खरीद रहा है, तो उसको लेकर यहां पर टेंडर निकलता है। तो क्या है कि अगर वो आप ऑयल खरीदते हो तो उसको ट्रांसपोर्टेशन की जो जिम्मेदारी होती है ना, शिपिंग की और इंश्योरेंस की, ये सारी जिम्मेदारी रशिया की आ जाती है। रशिया आपको जो ऑयल है वो आपके पोर्ट तक पहुंचाता है। लेकिन अब क्योंकि रशिया शिपिंग करेगा और इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगा, तो इसकी वजह से क्या होगा कि यहां पर जो चार्जेस हैं वो रशिया मनमाने तरीके से लगा सकता है, और प्रोबेबली शायद यहां पर यही हो रहा है। अब क्वेश्चन यह है कि आखिरकार एग्जैक्टली भारत कितना पे कर रहा है रशियन ऑयल को लेकर। देखो, बताया यह जा रहा है कि भले ही रशिया यहां पर 60 डॉलर पर बैरल क्रूड ऑयल का चार्ज कर रहा है, लेकिन वो जो ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज कर रहा है ना, वो तीन ऐसी एजेंसीज हैं जिनसे कोटेशन लेता है। मतलब कि तीन एजेंसीज हैं जो शिपिंग की हैं, उनसे वो पूछता है कि कितना चार्ज करना चाहिए और उसके बेसिस पर वो चार्ज करता है। और टोटल बताया जा रहा है कि भारत को पर बैरल अभी के समय ये पड़ रहा है लगभग 70 टू 75 डॉलर पर बैरल के आसपास। मतलब कि भारत हर एक बैरल के लिए टोटल अगर हम देखें ट्रांसपोर्टेशन मिलाकर तो ये 70 टू 75 डॉलर पर बैरल आता है। वहीं अगर आप क्रूड ऑयल का प्राइस देखोगे इस समय ये लगभग 75 78 डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा। इसमें मान लो अगर मैं कहता हूं ये 75 डॉलर पर बैरल लगभग है एवरेज के हिसाब से, इसमें आप ट्रांसपोर्टेशन मान लो पांच डॉलर और हो गया, आठ डॉलर हो गया। तो अल्टीमेटली मेरा कहने का मतलब है कि इसमें और उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। रशिया से जो ऑयल हम मंगा रहे हैं और जो हमें ऑयल बाकी देशों से पड़ता उसमें कोई बहुत ज्यादा प्रॉफिट भारत को नहीं हो पा रहा है। तो इसके बारे में कहीं ना कहीं सोचना चाहिए। फाइनली यहां पर क्वेश्चन ये भी आएगा कि क्या जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो अपने प्लान में सक्सेसफुल हो गए हैं। देखो वेस्टर्न कंट्रीज का प्लान क्या था, उन्होंने पिछले साल दिसंबर 2022 में प्राइस कैप लगा दिया था। प्राइस कैप क्या है, बेसिकली 60 डॉलर से ज्यादा में रशियन ऑयल कोई खरीद नहीं सकता, क्योंकि उनका एम ये था कि रशिया को कम से कम पेमेंट मिले और वो पेमेंट कम मिलेगा रशिया को तो वो वॉर में खर्च नहीं कर पाएगा। तो उन्होंने सिक्सटी डॉलर का यहाँ पर कैप तो लगा लिया और इसको लागू भी किया जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं रशिया ने एक दूसरा तरकीब निकाल लिया कि हम यहाँ पर जो ऑयल है वो सस्ते दाम पर प्रोवाइड कर देते हैं, वहीं जो इंश्योरेंस और जो शिपिंग के चार्जेस हैं कहीं ना कहीं रशिया ने बढ़ाया है और वो उसकी वजह से जो भारत के लिए दाम है वो काफ़ी ज़्यादा पड़ रहा है। तो देखना होगा इसको लेकर क्या होता है आगे क्या नहीं, बट I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहाँ पर, क्यों इतनी चर्चा चल रही है कि भारत के लिए जो रशियन ऑयल है वो कोई बहुत ज़्यादा मुनाफा नहीं दे पा रहा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम पोर्ट वगैरह की बात कर रहे थे, क्या आप बता सकते हो कि जो मुंबई पोर्ट है इसकी वजह से सबसे मेजर बेनिफिशियरी कौन सी इंडस्ट्रीज लेती है? मुंबई पोर्ट का की वजह से सबसे ज़्यादा बेनिफिट कौन से इंडस्ट्री को होता है यह आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. कोई भी बैच लेना हो आज से ही स्टार्ट हुए हैं, ध्यान रखिएगा। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।